दो प्रेमियों को सड़ईव एक दूसरे को उनके वास्तविक रूप में उनकी मर्यादा में रखना चाहिए ऐसे आसकती में आकर एक दूसरे को महान बनाने की ये मिध्या प्रयास ये ना केवल अनुचित वलकि अनर्थकारी भी सिद्ध हो सकते हैं और इस प्रकार वामन अवतार नारायंड उनका तीसरा पग बली के कहने के अनुसाए बली के मस्तक पर रखा उसके पश्चाताप की भावना से प्रसन होका उसे अगली सवरनी मनवंतर मा इंद्र होने का वर्दान भी प्रदान किया मैं समझ गए ग्रशन मैंने भी तुम्हारे साथ यही किया तुम कुछ भी कर सकते हो यह खहकर मैंने एक पिता और पुत्र के संबन में तुम्हें हस्त शेप करने को का जो फूनता अनुचत था इसे मेरे पिता भी आहत हुए मेरा भाई भी दुखी है और मैंने तुम्हें भी आहत किया तुम मुझे कभी आहत कर ही नहीं सकते। प्रेम का पाच्वा वच्चन तुमने समझ लिए। उसे आत्मस साथ कर लिया। मेरे लिए इससे बड़ी बात और क्या हो सकते। पर जब तुम इतना जान गई हो तो ये भी जानी कि सारे समस्याओं के तालों की कुण्जी भी यही है। इस प्रकार बली को मनु वान्शित इंद्रपद मिले। उसी प्रकार तुमें भी वो अवश्य मिलेगा जो तुमारी इच्छा होगी। तो अब सहायकपत के लिए आयन का विशेख होगा। अरे वाव रामर्ण देव का चले। अरे आप दोनों जानते हो महराज कंस ने मुझे अले को सौर्ण मुद्राई परदान की है। पहले तो उन्होंने मुझे बंदी मना लिया था। मैं भैभी ठो गया किन्तु उन्होंने मुझे सुरक्षित छोड़ दिया। अंत भला तो सब भला। तब तो आप अत्यनत प्रसंद होंगे ना प्रहमन देवता। फैरे से कैसे प्रसंद चित नहीं होंगे। हमने जो जानकारी दी थी वो सत्य भी तो होगी। आप लोगों के द्वारा दी गई जानकारी से मेरी दर्दरता का अंत हुआ। चलो बहुत अची बात है। देखे, अब हमारी छोटी सी सायता से आपका थोड़ा लाब हुआ। अब आप भी हमारी छोटी सी सायता कर दीजे। हमारा भी थोड़ा लाब हो जाएगा। देखे, इतनी अधिक स्वन मुद्राओं के बदले बस एक छोट ऐसा का है। कहिए, कहिए, क्या करना। और अब आयान को तहायक की पगड़ी पहना ही जाए। सत्वश्चात, अगले नौ दिवस तक मेरी सभी शक्तियां और दायत्व के साथ आयन इस गाउं का तहायक बनेगा। कर दो अब दो आफं का ढशिए बनタ्राव झाल झाल क्या हुआ ब्रामन देव आपने मेरा अभी शेक क्यों रोक दिया क्योंकि पगड़ी पहने से पूर में ये सुनशित करना चाहता हूँ कि तुम पगड़ी के साथ आने वाले दैट्व के योग्य हो भी ये नहीं आप सभी को मेरा परणाम मैं एक पथिक ब्रामन हो मैंने सुना है आज यहां नए सहायक का चुनाव हो रहा है एक ब्रामन होने के नाते मेरा ये दाईत्व बनता है कि मैं एक अच्छे शासक की पहचान करूँ यदि आप सब की आज्या हो तो मैं इस यूवक से कुछ प्रशन पूछना चाहता आपको जो प्रशन पूछना है पूछी मुझे पूण विश्वास है कि मिरा आयन आपके प्रतिक प्रशन का उचित उत्तर देगा जैसा कि आप सब जानते हैं इस गाओं की आजीवी का मुख्य रूप से गाओं के गोपालन पर निर्भर है तो जो इस गाओं के सहाइक का डल्ट उठाएगा उसे इतनी जानकारी तो होगी ही कि इस गाओं में कुल गईया कितनी है हमारे गाओं में है या कुल मिला कर रहा क्या हुआ पता नहीं चलो इतना बताओ कि बरसाना में कुल कितने लोग निवास करते हैं बरसाना में प्रती दिन कितने दूद माखन और घी का उत्पादन होता है कि अक्या कि आपका आपका जाओं कि इसमाना फ्र्दम करें पाद 사व कि वेया कि आपका प्रता आपका एदाऊ कि आपका एकि उत्राइब तौल है ना थैल इंड ह packetsनों कहें दूर मोधाट सारी प्रश्यों करें दरीया थे तुम जाके उन्सारे प्रश्यों करने क्तां के उतहीं नहीं अ तुम भी जानते हो, इस पद की योग्यत तुम ही हो, व्यात है न तुम्हें, यदि ऐसा होता, तो राधा जीजी मुझे चुनती, परन्तु उन्होंने चुना उस आयान को, राधा जीजी ने मुझे से कहा था, यह वही मुझे सहायक बनाएगी, राधा ने तुम्हें नहीं चुना, क्योंकि वो नहीं चाहती तुम उपकार के कारण चुने जा, वो चाहती है कि तुम अपने क्षमता के आधार पर, अपनी योग्यता के आधार पर इस पद को प्राप्त करो, क्या यानुचित है, तो इसलिए उन्होंने आयन को चुना, ये क्या अनर्थ करने चले थे आप लोग, एक योग्या है, और अक्षक्षम व्यक्ति को इतना बड़ा दाईत्व सोब रहें आप, इसे तो बरसाना के विशे में कुछ गया थी नहीं, तो इतना बड़ा दाईत्वी कैसे उठाएगा, प्दाचित, ये इतनी बड़ी शक् ये नहीं, सत्य है, आयन इस पद्ध के योग्यी नहीं, किन्तु आयन नहीं, तो फिर कौन समालेगा इस पद्ध को, कौन बनेगा इस गाउं का सहायक, बरसाना में तीन सहस्त्र गया है, जिनकी देखबाल साथ सहस्त्र वासी करते हैं, और बरसाना में प्रति दिन दो सहस्त्र मटकिया, दूद, तीन सो मटकिया घी, और एक सहस्त्र मटकी माखन का उत्पादन होता है, उचित उत्तर दिया है धामा हाँ ये युवक है जो बरसाना की मिट्टी से जुड़ा हुआ है इसे होना चाहिए बरसाना का नया सहायक कर दो बरसाना की मिट्टी से जुड़ा है